Hello everyone, welcome to Vedas kitchen. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Schezwan chilli patato. तो Schezwan chilli patato बनाने के लिए सबसे पहले हम चार आलू ले लेंगे, इनको धो लेंगे। धोने के बाद इनका छिलका उतार लेंगे, अच्छे से इनको पील ऑफ कर लेंगे। और छिलका उतारने के बाद हम इनको पीसेस में कट कर लेंगे। इनके पीसेस हमें नॉर्मल मीडियम रखने हैं, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे, तो मीडियम पीसेस में कट कर लेंगे। तो जैसा आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल ऐसे ही पीसेस कट कर लें। अब इसके बाद हमें आलूओं को बॉईल करना है। हमें इनको एक पतीले में पानी लेकर उसके अंदर ही बॉईल करना है। कई लोग बोलेंगे कि कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं, लेकिन हमें इसको पतीले के अंदर ही बॉईल करना है, क्योंकि जब हम आलू पराठे बनाते हैं तो हम आलूओं को कुकर में बॉईल करते हैं और कुकर में बॉईल करने के बाद जो आलू है वो थोड़े चिपचिपे से हो जाते हैं, तो हमें चिपचिपे आलू नहीं चाहिए हैं। That's why हम इनको पतीले में बॉईल कर लेंगे, क्योंकि हम इनको कुकर में बॉईल करेंगे तो जब हम बाद में इनके मशरूम्स बनाएंगे तो हमें उनको बनाते टाइम काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। तो पतीले में पानी डालकर आलूओं को उसके अंदर डाल देंगे और साथ में ध्यान रहे, साथ में थोड़ा सा नमक भी इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि अगर आलू में नमक का टेस्ट ना आए तो फिर आलू बिल्कुल फीका लगता है, तो इसलिए हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे। आलू उबल गए हैं तो चलिए इनको चेक कर लेते हैं। तो इसमें से एक आलू ले लेंगे और उसको एक कटोरी या चम्मच में लेकर उसको थोड़ा सा चम्मच से प्रेस करके देख लेंगे। अगर वो अच्छे से फूट रहा है, अच्छे से प्रेस हो रहा है, इसका मतलब आलू उबल चुके हैं। अब इनको एक छलनी ले लेंगे और उस छलनी में निकाल लेंगे। अब हम आलूओं को छलनी के अंदर से ही मैश कर लेंगे। नीचे एक बर्तन ले लेंगे खाली और छलनी को उसके ऊपर रख लेंगे और आलूओं को ऐसे ही किसी चम्मच या कटोरी की हेल्प से यहाँ से ही मैश कर लेंगे, क्योंकि अगर हम ऐसे छलनी के अंदर से आलू को मैश करके निकालेंगे तो आलू जो है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और जब हम मशरूम बनाएंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल अच्छे से बन जाएंगे। वैसे तो हम इनको मैशर की हेल्प से भी मैश कर सकते थे, लेकिन उसमें फिर भी कुछ कुछ गुठलियाँ रह जाती हैं, इसलिए हमें इसको छलनी से ही प्रेस करके निकाल लिया और आलू एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब इस स्टेज पर भी हम इसमें हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक कप corn flour. अब इसको आलू के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन दोनों को एक दूसरे के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले इसके अंदर पानी नहीं डालना है, पहले इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसके अंदर पानी डालेंगे। जब corn flour आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि ये एक दूसरे के साथ अच्छे से चिपक जाए। और अब इसमें पानी मिक्स कर लेंगे। पानी हमें एकदम ज़्यादा मिक्स नहीं करना, थोड़ा थोड़ा करके ही मिक्स करें, ये ज़्यादा चिपकना नहीं चाहिए, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज, मतलब ये चिपके ना, बस इसको इतना कर लेना है हमें। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। हमें बिल्कुल ऐसे ही इसको तैयार करना है, ये ना तो नीचे बर्तन पर चिपकना चाहिए और ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए। तो अब ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। जितनी भी छोटी या बड़ी आप बॉल बनाना चाहें वो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। वैसे मैं कहूँगी कि आप बॉल्स छोटी ही बनाइए ताकि ये एक बारी में एक मुंह के अंदर आराम से चला जाए। खाने वाले को ज़्यादा बड़ा ना लगे कि तोड़ के डालना पड़ेगा, तो आप इतना बना सकते हैं कि एक बारी में ये मुंह के अंदर एक आराम से चला जाए। तो इस सारे मिक्सचर की बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए इतने से मिक्सचर से मेरे पास कितनी सारी बॉल बनकर तैयार हो गई हैं। बॉल्स बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब टाइम है इनको शेप देने का। तो इनको शेप देने के लिए मेरे पास ही एक हनी की बोतल, शहद की बोतल, तो मैंने उसको धो लिया था और उसको धोकर अब उसको ऑयल में डिप कर लेंगे, क्योंकि ऑयल में डिप करने से ये फिर इस बॉल पर चिपकेगा नहीं और एकदम अच्छे से मशरूम जैसी शेप बनकर तैयार हो जाएगी। जिसको मशरूम पसंद नहीं है वो अब आलू के मशरूम खा सकता है। अब उसको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब उसको आलू के मशरूम मिल गए हैं। और वैसे तो आलू सबको ही पसंद होते हैं और आलू की डिशेस भी सबको ही पसंद होती हैं, तो अब आप आलू वाले मशरूम खा सकते हैं। और जिनको मशरूम पसंद नहीं है उनकी तो बल्ले बल्ले हो गए, क्योंकि उनको तो अब मशरूम तो खाने नहीं है, लेकिन अब उनको मशरूम जैसी एक और चीज़ मिल गई। अब वो आलू वाले मशरूम आराम से खा सकते हैं। आप इन बॉल्स को मनचाही शेप दे सकते हैं। अगर आपके घर पे शीशे की बोतल है तो उससे तो और ज़्यादा अच्छी शेप आएगी, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। या आपके घर पे और कोई आइटम है, घर पे तो वैसे बहुत सारे आइटम होते हैं, तो आप इनको जैसी चाहें वैसी शेप दे सकते हैं। अब वो आपके ऊपर है कि आप कितना इनोवेटिव बन के काम कर रहे हैं, तो आप जैसी चाहें वैसी शेप दे लें। तो मैंने सारी बॉल्स को शेप दे दी है और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। जितनी ये देखने में अच्छी लग रही है उतनी ही ज़्यादा ये खाने में भी अच्छी लगती है। और इनको शेप देते टाइम आपको याद रखना है कि उस आइटम को आप ज़रूर से ऑयल में डिप करें, वरना ये उस पर चिपक जाएगा। और अब टाइम है इनको पकाने का। और इनको पकाने के लिए एक पैन ले लेंगे, उस पैन में पानी डाल लेंगे और आराम आराम से इनको उसके अंदर पानी के अंदर डाल देंगे। सारे बॉल्स को एक साथ नहीं डालना है, इनको दो तीन राउंड्स में थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और देखिए जब हम इनको डाल रहे हैं तो ये सारे नीचे बैठ रहे हैं, लेकिन जब ये कुक हो जाएंगे तो ये इजीली ऊपर तैरने लग जाएंगे। तो जब तक ये बॉयल हो रहे हैं तब तक एक भगोना ले ले और उस भगोने में पानी डाल ले, और पानी बर्फ़ वाला होना चाहिए ताकि जब ये बॉयल हो जाए तो जब ये ऊपर तैरने लगे तो एकदम से इनको ठंडे पानी में डाल देंगे, जिससे कि इनकी प्रोसेसिंग, बॉयल होने की प्रोसेसिंग, कुक होने की प्रोसेसिंग रुक जाएगी। तो ठंडे पानी को ज़रूर से तैयार रखें ताकि जब ये इनको बाहर निकाले तो इनको एकदम से ठंडे पानी में डाल दें। तो अब इनको ठंडे पानी से भी निकाल लेंगे और अलग बाउल में डाल लेंगे।
तो Schezwan chilli patato को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए अब हम इसमें थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने दो टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। इसमें मैंने पाँच छः लहसुन को बारीक बारीक काट कर ऐड कर लिया है। जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं तब तक इसमें half tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli flakes और ये रोस्टेड लहसुन भी इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। आधी चम्मच kashmiri lal mirch powder और लास्टली हम इसमें धनिया ऐड कर देंगे और फिर इसको मिक्स कर लेंगे और ये बिल्कुल रेडी टू ईट है। मिक्स करके आप इनको आराम से खा सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।